हेलो एवरीवन, तो आप लोग कैसे हैं? जैसा कि कोरोना का थर्ड वेव आ चुका है और बहुत सारे स्कूल कॉलेजेज सारे ही एजुकेशन जो है सारा अभी ऑनलाइन माध्यम से चल रहा है आपका। लगभग ऑफलाइन इंस्टीट्यूट्स, कोचिंग्स सारे कुछ ऑफ हैं। तो ये जो वक्त है ज़्यादातर स्टूडेंट के लिए एक इस तरीके का माइंड में ये चीज़ लाता है कि अब तो मतलब कि जो पढ़ाई है, पढ़ाई के नाम पर ये छुट्टी हो चुका है, ठीक है। तो ये जो सिंसियर बच्चे हैं, ठीक है, खास करके ये वीडियो उन्हीं बच्चों के लिए है, तो प्लीज़ आप स्किप मत करना, लास्ट तक ज़रूर देखना। तो मैं आपको बता दूं, जैसे आप अगर ये सोच रहे हो कि एग्ज़ाम का डेट जैसे फॉरवर्ड होने वाला है, मतलब बढ़ने वाला है, या फिर कुछ भी मैं बोर्ड एग्ज़ाम का डेट बढ़ने वाला है, मेंस का डेट बढ़ने वाला है, नीट का डेट बढ़ने वाला है, तो यार डेट बढ़ने वाला होगा तो होगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जो डेट बढ़ेगा वो तो अपना जो एग्ज़ाम लेने वाले हैं वो लोग डिसाइड करेंगे, ठीक है। लेकिन एक बात तुम ये ज़रूर सोच लो कि जो तुम्हारा कंपटीटर है, जिस समय में तुम सो रहे हो या जिस समय में तुम बैठे हुए हो, उस समय वो पढ़ रहा है, मतलब तुमसे एक कदम वो आगे जा रहा है, ठीक है। जिस समय में तुम एक बार आराम करने बैठे उस समय वो फिर से पढ़ रहा है, मतलब समझो कि तुमसे वो इस कंपटीशन में क्या हो रहा है वो तुमसे आगे बढ़ आगे बढ़ रहा है, ठीक है। तो अपने दिमाग में कभी भी ये चीज़ मत लाओ, ठीक है, कि कंपटीशन तो जो है वो वही का वही रहेगा, ठीक है। इस लॉक लॉकडाउन में जब डेट बढ़ेगा तब, ठीक है। तो इस चीज़ को कभी भी आप दिमाग में मत बैठाओ, ठीक है, कि डेट बढ़ने से आपके प्रिपरेशन पर, आपके प्रिपरेशन को स्लो कर देना चाहिए, आप अपने प्रिपरेशन को स्लो कर दो या फिर आप आराम आराम से पढ़ो। आपका मानते हैं सिलेबस कंप्लीट हो चुका होगा, लेकिन अब ये वक्त है जो कि आपको रिवीजन को मल्टीपल रिवीजन में चेंज करने का, ठीक है। एक रिवीजन को पाँच छः रिवीजन में चेंज करो, ठीक है, पाँच छः रिवीजन को दस रिवीजन में चेंज करो। जो जितना ज़्यादा रिवीजन करता है एक चीज़ को, उसको उतना ही देर तक वो चीज़ याद रहता है, ठीक है। और मेन बात तो यही चीज़ है कि आपको दिमाग में कितना चीज़, कितना कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में अभी तक बैठा हुआ है। जब आप एग्जाम में बैठोगे उस समय आपको ये सिलेबस मायने नहीं रखेगा कि तुम सिलेबस कितना कंप्लीट रखे हो, तुमको ये मायने रखेगा कि तुम्हारे दिमाग में उस समय कितना है, ठीक है। तो मैं बस अपने प्यारे स्टूडेंट को बस यही बोलना चाहूँगा, ठीक है, कि डेट बढ़े या कुछ भी हो, ठीक है, आप लोग बस दिमाग में बस आ, ये चीज़ कभी मत लाना कि हाँ डेट बढ़ने वाला है तो हम अपने प्रिपरेशन को स्लो स्लो कर, कर करके कर सकते हैं। आप रेगुलर मेहनत करते रहो, ठीक है, एग्जाम जब होना होगा तब हो ही जाएगा, ठीक है। दूसरा बात यह है कि बहुत सारे बच्चे को इस समय में डिमोटिवेट हो गए होंगे और उन्हें पढ़ने का मन नहीं करता होगा, ठीक है। तो डीमोटिवेट हो गए हो, अगर आपको पढ़ने का मन नहीं करता है, ठीक है, तो आप दो काम करो आज से, ठीक है। सबसे पहला काम कि जैसे दिनचर्या दिनचर्या वाइज तुम अपना सारा काम करते आ रहे थे पूरे ओपन पीरियड में, उसी तरीके से इस लॉकडाउन में भी आप करते आओ। जैसे कि सुबह इतने बजे सात बजे उठना है तो सात बजे उठना है, छः बजे उठना है तो छः बजे उठना है, पाँच बजे उठना है तो पाँच बजे उठना है, ठीक है। क्लास का अगर टाइम है नौ बजे से तो क्लास करना है नौ बजे से, ठीक है। उसके बाद फिर लंच हुआ तो लंच करना है, ठीक है। सारा कुछ उसी तरीके से रेगुलर वे में करते रहो। और तो आपको एक इसका बेनिफिट ये है कि आपको जो आने जाने का, कोचिंग को आने जाने का जो वक्त था वो वक्त आपका बच रहा है, ठीक है। और वक्त बच रहा है तो उस वक्त को यूटिलाइज करो। और दूसरा, अगर आपको फिर भी नहीं मन लगता है तो आप दिन में 20 से 25 मिनट, ठीक है, मॉर्निंग में आप एक्सरसाइज करो और बीच में कभी भी 10 से 15 मिनट कोई नॉर्मल सा म्यूजिक, जो जिस टाइप का भी म्यूजिक आपको पसंद आए, ठीक है, उस टाइप की म्यूजिक को आप सुना करो। इससे नई ऊर्जा उत्पन्न होती है और थोड़ा पढ़ने का जिज्ञासा बढ़ता है, ठीक है, या फिर जो भी काम कर रहे हो वो कर रहे काम करने का जो जिज्ञासा है अंदर से वो बढ़ता है, ठीक है। तो आज का सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।